So hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज के इस कंप्लीट वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic third semester thermal engineering के बैक पेपर के बारे में। आप सभी को Thermal Engineering के बैक पेपर में क्या-क्या पढ़ करके जाना है, कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, आज के इस कंप्लीट वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। तो चलिए बिना देरी के अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने gyan with sachin mobile application को नहीं डाउनलोड किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहीं से आपको फिफ्थ सेमेस्टर हो गया, थर्ड सेमेस्टर हो गया, यानी आने वाले पूरे मैकेनिकल जो भी ब्रांचेज हैं उनके नोट्स यहाँ पर अवेलेबल होंगे। तो चलिए बिना देरी के अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप लोगों की Thermal Engineering में बैक लग गई, ये बहुत ही मतलब दुख की बात है मेरे लिए पर्सनली, क्योंकि अगर आपने मेरे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो, तो अलग बात है। अगर आपने पहले से ही देख रहे हैं हमारी वीडियोस को तो हमेशा से मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बताता आया हूँ। और मैंने Thermal Engineering में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताए थे वो दस क्वेश्चन बताए थे, उसमें से आठ क्वेश्चन आए थे। और इतना ज़्यादा कमेंट आया था, इतना ज़्यादा प्यार आया था उस समय जब आप Thermal Engineering का पेपर दिए थे। अगर वो देखना है तो आप टेलीग्राम पे जा कर के देख लेना, मैं बहुत सारे क्लिप्स डाला था, फ़ोटो वगैरह जो भी आपके मैसेजेस आए थे, तो मतलब सारे क्वेश्चंस मतलब एक्यूरेट बता दिया था। और उसके साथ ही साथ मतलब ये था कि Thermal Engineering का पेपर भी बहुत ईजी आया था। तो ठीक है, आपकी बैक आई है, वैसे बहुत कम लोगों की बैक आई है एज कंपेयर टू मॉस और as compare to engineering materials. तो थोड़ी बहुत तो बैक रहती है थर्मल में भी, थर्मल और मॉस दो ही में बैक आती है। फोर्थ सेमेस्टर में बहुत कम बैक आएगी, आने वाले फिफ्थ सेमेस्टर में बैक आने की संभावना रहती है, और उसके बाद तो फिर फाइनल ईयर में तो बैक नहीं आती। तो जितना बैक का सफ़र था वो समाप्त होते हुए नज़र आ रहा है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और, अ, सारी चीज़ों को हम बताते हैं। देखिए Thermal Engineering का चैप्टर नंबर वन है, मैं इसका वन शॉट ज़रूर करा देता, लेकिन Thermal Engineering का जो वन शॉट कराऊंगा वो हमारा इंग्लिश में हमारा नोट्स है। ठीक है, अभी हिंदी में उसको मैं कन्वर्ट कर नहीं पाया, इसकी वजह से मैं वन शॉट नहीं करा रहा हूँ। आपकी ऑलरेडी बैक है और उसमें समझ में नहीं आएगा अगर अच्छे से तो फिर दिक्कत है। ठीक है, इसलिए मैं सोचा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूँ कम से कम। ठीक है, कम से कम आपको, अ, जो भी क्वेश्चन बैंक वगैरह है, बुक वगैरह है, उनसे आप कम से कम अच्छे से पढ़ सको। तो ऊष्मागतिकी निकाय और फिर विभिन्न जो ऊष्मागतिकी सिस्टम्स हैं, ठीक है, यानी थर्मोडायनेमिक सिस्टम और जितने भी थर्मोडायनेमिक सिस्टम और हैं उनको, ठीक है, और फिर ऊष्मागतिकी का पथ और आपका प्रोसेस यानी पाथ एंड प्रोसेस, ये तीनों छोटे-छोटे टॉपिक हैं, उनकी प्रोबेबिलिटी जो रहती है वो हंड्रेड परसेंट की रहती है आने की हमेशा से। ठीक है, क्योंकि थर्मोडायनेमिक्स यहीं से शुरू होता है, यानी थर्मल ही यहीं से शुरू होता है, तो आपको इन तीनों को तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। फिर क्या पढ़ना है वो समझिए, क्योंकि ये सिर्फ मैं पढ़ा रहा हूँ जो वो बैक के लिए बता रहा हूँ। ठीक है, देखिए क्वेश्चंस तो इतने ही आएंगे, लेकिन इसमें बैक पेपर के लिए क्या ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगला हमारा दूसरा चैप्टर है लॉज ऑफ परफेक्ट गैसेज। देखिए आदर्श गैस जो है आपके नॉर्मल पेपर में पूछ चुका है, तो उसकी जो प्रोबेबिलिटी है थोड़ी सी कम है, लेकिन हाँ इन तीनों में से एक पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा, यानी इसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो हंड्रेड परसेंट है। आदर्श गैस को आप पढ़ लेना एक बार हल्के से, बट आप इन तीनों को डेप्थ में पढ़ लेना। तो दो क्वेश्चन मैंने आप सभी को बता दिया है। आइए आदर्श गैस और वास्तविक गैस ये भी पूछ लेता है, तो थ्योरेटिकल है तो ज़रूर इसे आप देख लीजिएगा, ठीक है। बस तीसरे चैप्टर के ऊपर आ जाओ। तीसरे चैप्टर में आपसे एक प्रोसेस पूछा जाता है, उसमें प्रोबेबिलिटी जो है वो आपकी इस बार आइडियाबैटिक या आइसोथर्मल प्रोसेस की है, या पॉलीट्रॉपिक पूछ सकता है, या आप सभी से इन दोनों को भी पूछ सकता है, लेकिन इन दोनों की जो प्रोबेबिलिटी है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो इनको आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा इन दोनों को, ठीक है। अगला चैप्टर आता है rules of thermodynamics. Rules of thermodynamics में ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम, ठीक है, और आपको जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, इन दोनों को आपको पढ़ लेना और इन दोनों की प्रोबेबिलिटी जो है हंड्रेड परसेंट की रहती है। तो चार क्वेश्चन मैंने आप सभी को बता दिए हैं। अगला हम बताते हैं, अगला कार्नोट साइकिल इस बार पूछा जा चुका है, तो रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल प्रोसेस पूछे जाने की उम्मीद है। और आपसे ऊष्मा इंजन, ऊष्मा पंप एवं रेफ्रिजरेटर यानी सीओपी और इसकी एफिशिएंसी को बताने के लिए पूछा जा सकता है। कार्नोट साइकिल आ सकता है, ऐसी कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है कि नहीं आएगा, लेकिन जो प्रोबेबिलिटी है अदर क्वेश्चन की ज़्यादा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोलियर चार्ट आ चुका है और आपका यहाँ पर ड्राइनेस फ्रैक्शन है, सैचुरेटेड स्टीम है, इन सब की छोटी छोटी डिफिनीशंस पूछ जा, पूछी जाती हैं। अगर आपसे यहाँ कुछ पढ़ना है तो आप मोलियर चार्ट पढ़ लेना, नहीं पढ़ना है तो इस चैप्टर को ही लेफ्ट कर देना, क्योंकि आपको बैक क्लियर करना है, ठीक है। अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो ये है कि आपको एक बॉयलर ज़रूर पढ़ के रखना है, चाहे आप वाटर ट्यूब पढ़ लो और फायर ट्यूब। देखिए एक बॉयलर नहीं पढ़ना है, आपको दो बॉयलर पढ़ना है। क्वेश्चन किस तरीके से आता है, या तो आपसे बॉयलर एक पूछ लेगा, उसमें से वाटर ट्यूब बना दोगे या फायर ट्यूब बना दोगे, या आपसे डायरेक्ट पूछ लेगा वाटर ट्यूब बॉयलर बताओ या आप फायर ट्यूब बॉयलर बताओ। तो भैया हंड्रेड परसेंट यानी वन हंड्रेड वन परसेंट मैं लिख कर दे रहा हूँ कि बॉयलर का क्वेश्चन यहाँ पर रहेगा। अब वो बॉयलर पूछ सकता है या आपसे बॉयलर की माउंटिंग एंड एसेसरीज पूछ सकता है, ठीक है। तो दोनों चीज़ पढ़ लो, बहुत ईजी है। बॉयलर एक थ्योरेटिकल टॉपिक है, रटने वाला टॉपिक है, आराम से इस बॉयलर को पढ़ सकते हो और एक डायग्राम बनाना है। तो आपको मैंने सिर्फ अभी पाँच क्वेश्चन बताए हैं और चलिए आपको सातवें चैप्टर के ऊपर लेकर चलते हैं। सातवें चैप्टर में आप सभी क्या पढ़ लोगे, आप सभी डीजल साइकिल और ऑटो साइकिल, इन दोनों में से कौन सी साइकिल ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है वो बता देता हूँ। तो इस बार ऑटो साइकिल आने की पूरी प्रोबेबिलिटी है, तो ऑटो साइकिल इस चैप्टर से ज़रूर आप पढ़ लेना, ठीक है।
आइए कंप्रेसर की तरफ चलते हैं। कंप्रेसर में सबसे ज़्यादा जो उपयोग, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो कंप्रेस्ड हवा के उपयोग पूछा जाता है, या आपसे सिंगल स्टेज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर पूछ लेगा, या आप सभी से एक रोटरी कंप्रेसर पूछ लेगा। तो आपको इसमें दो चीज़ पढ़ना है, पहले तो कंप्रेसर पढ़ना है, फिर रोटरी पढ़ना है, और आपका सिंगल स्टेज आपका रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर पढ़ना है, और कंप्रेस्ड हवा के कुछ उपयोग, यानी इसकी जो प्रोबेबिलिटी रहती है वो क्या रहती है, हंड्रेड परसेंट की रहती है। कैसी रहती है मेरे प्यारे साथियों? इसकी जो प्रोबेबिलिटी रहती है वो हंड्रेड परसेंट की रहती है। आपसे लास्ट ईयर पूछा गया हो या ना पूछा गया हो, लेकिन इसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा हंड्रेड परसेंट की रहती है। हीट ट्रांसफ़र की विधियां हैं, ये एक थ्योरी सब्जेक्ट है और एक क्वेश्चन हमेशा बन जाता है। जैसे लास्ट ईयर बन चुका है, फोर इयर्स का पूछा गया है, फोर इयर्स पूछ गया है तो फोर इयर्स का ला तो आप रिवीजन कर लोगे, कर लोगे नहीं करोगे, लेकिन हीट ट्रांसफ़र की जो तीनों विधियां हैं, ठीक है, आपका चालन है, विकिरण है, संवहन है, उसको पढ़ लेना है, और न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग पढ़ लेना है, जिसका एक फार्मूला है उसे याद कर लेना है, ठीक है। लेकिन हीट ट्रांसफ़र की विधियाँ इसे आप ज़रूर पढ़ लेना। अगला आता है आपका आईसी इंजन की विभिन्न प्रणाली। आपको फोर स्ट्रोक और टू स्ट्रोक पूछता है, तो पहले तो आपको फोर स्ट्रोक तो अगर आपको आ रहा है तो ठीक है, लेकिन टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक दोनों पूछा जाता है। तो two stroke four stroke engine आपको पढ़ लेना है, और आपको यहाँ पर पढ़ना है सी आई और एस I engine में अंतर, ठीक है। तो two stroke and four stroke and C I और एस I engine में अंतर, ये दो चीज़ आप पढ़ लेना। फंसना रहेगा तो इसी दोनों में से फंसेगा, ठीक है। चलिए अब आइए थ्योरी टॉपिक के ऊपर, वो है आपका टरबाइन टॉपिक, ठीक है। तो टरबाइन टॉपिक में क्या है कि आपसे एक चीज़ हंड्रेड परसेंट पूछेगा, ठीक है। अब क्या पूछेगा वो मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। आपसे चाहे स्टीम टरबाइन पूछ ले या गैस टरबाइन, दोनों में से एक चीज़ हंड्रेड परसेंट पूछेगा, इस बात की प्रोबेबिलिटी मैं पूरा दे रहा हूँ। और दूसरा आप सभी से कंडेंसर भी पूछ सकता है और उसकी भी प्रोबेबिलिटी जो है वो हंड्रेड परसेंट है। तो भैया मैं फिर से यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, स्टीम टरबाइन, गैस टरबाइन, ठीक है, और आपका एक हो गया कंडेंसर, ठीक है, जिसे हम कहते हैं संघनक, ठीक है। इन तीनों में से दो क्वेश्चन फिर फंसेगा। और आपसे दूसरा क्या पूछा जाएगा, जेट इंजन। क्या पूछा जाएगा मेरे प्यारे साथियों, जेट इंजन। अब वो चाहे राम जेट इंजन पूछा जाए या कोई और जेट इंजन पूछा जाए जो आपके सिलेबस में है, अभी मैं देख लूँगा, वैसे राम जेट इंजन है और एक और सिलेबस में है। तो चौथा जो, जो, जो लास्ट क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा जेट इंजन का, ठीक है। तो जेट इंजन एक सरल टॉपिक है, इसे भैया एकदम अच्छी तरीके से जेट इंजन को एकदम तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको मैंने क्या क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट बताया एक बार फिर से समझा देता हूँ, उसे ध्यान से देखिएगा। आपको जेट इंजन पढ़ लेना है, उसमें राम जेट भी पूछ सकता है और या नॉर्मल जेट इंजन पूछ ले या कोई पर्टिकुलर पूछ ले, दो ही इंजन है, ठीक है, उसे आप देख लीजिएगा।
उसके बाद आपका स्टीम टर्बाइन और गैस टर्बाइन हो गया, दो चीज़। टू स्ट्रोक और four stroke diesel engine, two stroke four stroke engine, diesel और पेट्रोल की बात तो अलग हो गई। सीआई और एसआई इंजन में अंतर, ठीक है। उसके बाद आपको हीट ट्रांसफ़र की कुछ विधियाँ पढ़नी है, फिर कंप्रेस्ड हवा के कुछ उपयोग, और आपको कंप्रेसर के बारे में पढ़ना है जिसमें रोटरी और सिंगल स्टेज कंप्रेसर पढ़ना है। फिर एक ऑटो साइकिल पढ़ लेना है। फिर आपको एक बॉयलर जिसमें से आपको वायर फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब दोनों तैयार करना है, जिसमें से एक क्वेश्चन आना ही आना है। और माउंटिंग एंड एसेसरीज को थोड़ा देख लेना है। अगर यहाँ से कुछ पूछा जाएगा तो मोलियर चार्ट पूछा जा सकता है। मैंने कहा कि इस चैप्टर को लेफ्ट कर दो अगर नहीं पढ़े हो। आपको यहाँ पर ऊष्मागतिकी को प्रथम नियम और जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स दो चीज़ पूछ सकता है। रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल तीन क्वेश्चन यहाँ पर हो गए, ठीक है। और आप अगर सीओपी वगैरह पढ़ पाओ तो वो अच्छी बात है। बाकी आपसे एडियाबैटिक प्रोसेस और आइसोथर्मल इन दोनों में से पूछ सकता है क्वेश्चन। और इन तीनों में से बॉयल, चार्ल्स और रेगनॉल्ड जो कि बहुत सरल सरल लॉ हैं, इनको पढ़ लीजिएगा। और ऊपर आपका ऊष्मागतिकी निकाय और उसके जो भी प्रोसेस हैं, पाथ है, फंक्शन है, ये पढ़ना है। तो इतना ही पढ़ना है, जो कि मैंने लगभग कितना क्वेश्चन बताया है इसके अकॉर्डिंग मैं लगभग लगभग ग्यारह से पंद्रह, ग्यारह से पंद्रह क्वेश्चन बता रहा हूँ, है ना। तो पंद्रह क्वेश्चन में आपको दस क्वेश्चन वहाँ पर लिखना ही पड़ेगा, तो आपका डेफिनेटली यहाँ से बैक क्लियर हो जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, सत्रह नंबर यहाँ से कहीं नहीं गया है, मैं आप सभी से प्रॉमिस कर रहा हूँ। तो चलिए इस वीडियो को अच्छी तरीके से आप देख करके अच्छी तरीके से रिवीजन कर लीजिए। नोट्स के लिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश में है तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all, take care.